सो स्टूडेंट्स, अभी देखेंगे हम लोग cache memory. So cache memory क्या होता है? सो, अगर मैं आपको बताऊँ तो अब ऐसे सिंपली समझ सकते हो, वो मेमोरी आपका जो प्रोसेसर है, सीपीयू का प्रोसेसर, याद रखना जो कैलकुलेशन और डिसीजन जो आप जो भी इंस्ट्रक्शन देते हो वो प्रोसेस करने वाला चीज़ प्रोसेसर होता है। तो ये प्रोसेसर को इंफॉर्मेशन लगता है जो स्टोर किया हुआ है। तो Cache memory जो है, Cache memory, Cache memory बोलते हैं उसको, Cache memory उसमें से वो जो मेमोरी है वो बहुत पास रहता है, ये प्रोसेसर के काफ़ी पास रहता है। तो जो बहुत जल्दी हम लोग को एक्सेस करना रहता है वो Cache memory में स्टोर किया जाता है, तो वो पास होता है, जबकि रैम थोड़ा दूर होता है। ओके, रैम थोड़ा दूर होता है, रोम जो है, रैम या फिर आपका जो प्राइमरी मेमोरी में जो रैम होता है वो उससे भी स्पीड में अगर आपको कुछ भी एक्सेस करना है तो ये यूज़ किया जाता है। तो प्रोसेसर के पास होने की वजह से ये यूज़ किया जाता है। अभी आप सोचोगे कि फिर उसको काफ़ी बड़ा क्यों नहीं यूज़ करते, रैम को पूरा निकाल कर हम लोग पूरा रैम का मेमोरी कैश जैसा क्यों नहीं बनाते, क्योंकि वो एक्सपेंसिव होता है, काफ़ी महंगा होता है, तो उसको आ, इस तरह ही यूज़ किया जाता है, इस तरह ही बनाया जाता है। उसमें काफ़ी मेमोरी स्टोर नहीं किया जा सकता, लेकिन इस तरह ही किया जाता है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कंप्यूटर के वर्किंग के लिए और उसके परफॉर्मेंस के लिए। तो कैश मेम-, Cache memory इसके लिए यूज़ किया जाता है, याद रखना Cache memory अलग होता है, वो रैम से भी स्पीड रहता है उसका, और वो डेटा यूजुअली स्टोर करने के लिए, और वो प्रोसेसर के काफ़ी प्रोसेसर के अंदर ही होता है, जिसकी वजह से उसको एक्सेस करना बहुत स्पीड में किया जा सकता है। सो, ये होता है Cache memory. अगला हम लोग देखेंगे सेकेंडरी मेमोरी, और वो काफ़ी ईजी है क्योंकि आपने देखा भी है काफ़ी टाइप के सेकेंडरी मेमोरीज, तो हम लोग गो थ्रू करेंगे।